Hello friends and dear students, welcome है आपका खुद के चैनल में। लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था एंटीपार्टम हेमरेज और उसके कोजेस के बारे में, और हमने स्टार्ट किया था Placenta praveia के बारे में। हमने लास्ट क्लास में इसके high risk factors, types, degree, sign and symptoms, diagnosis, complications पढ़े थे। आज हम पढ़ेंगे इसके मैनेजमेंट। तो मैनेजमेंट से पहले मैं एक बार रिकॉल करवा देना चाहती हूँ Placenta praveia क्या होता है। जैसा कि हम आप सबको पता है कि जो नॉर्मल प्लेजेंटा होता है वो यूट्रस के अपर सेगमेंट, सेगमेंट में होता है, लेकिन जब Placenta praveia का जो केस होता है उसमें क्या होता है, प्लाजेंटा लोअर यूट्राइन सेगमेंट में इम्प्लांट हो जाता है और कभी-कभी प्लाजेंटा इंटरनल ओस को भी क्रॉस कवर कर लेता है, या तो पार्शियली या तो कम्प्लीटली कवर कर लेता है। और जब थर्ड ट्राइमेस्टर स्टार्ट होता है तब थर्टी सिक्स वीक के बाद लाइटनिंग स्टार्ट होने लगती है, मतलब बच्चा जो होता है, बेबी जो होता है नीचे आने लगता है, जिससे दबाव होता है, प्रेशर लोअर यूट्राइन सेगमेंट पे, इसके साथ साथ इंटरनल ओस पर भी आता है। अगर प्लेजेंटा लोअर में अटैच होता है तो जिस बहुत चांसेस हो, हो, बढ़ जाते हैं ब्लीडिंग के, क्योंकि प्रेशर के कारण। तो हम उसमें उस स्थिति में क्या मैनेजमेंट करेंगे उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं मैनेजमेंट। सबसे पहले क्या होता है, adequate antenatal care to improve health status of women and correction of anaemia. Antenatal care का मतलब ही होता है कि healthy baby from healthy mother. Antenatal time पे जब एंटीनेटल विजिट के लिए मदर आती है तो उस टाइम ही उनके हेल्थ स्टेटस, स्टेटस पर फोकस करना होता है। अगर उन्हें अनीमिया है, खून की कमी है, तो उसी हिसाब से हम एडवाइस करते हैं, ठीक है, हेल्थ स्टेटस पे ध्यान देते हैं, इंप्रूव करते हैं। अगला है antenatal diagnosis of low lying placenta at twenty week with routine USG needs repeat USG at thirty four week to confirm the disease. Antenatal के टाइम में जो डायग्नोसिस करते हैं रूटीनली, अ, सोनोग्राफी की जाती है टाइम टू टाइम हेल्थ बेबी के स्टेटस को जानने के लिए। तो पहले तो ट्वेंटी वीक पे किया जाता है। अगर ट्वेंटी वीक पे जो प्लाजेंटा होता है वो नीचे, नीचे अगर, अ, नीचे की साइड लोअर यूट्राइन की साइड होता है तो उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, क्योंकि पहले ट्वेंटी, ट्वेंटी वीक पर प्लाजेंटा के नीचे होने से कोई प्रॉब्लम नहीं होती, क्योंकि जैसे जैसे अगर यूट्रस का साइज बढ़ता है तो प्लाजेंटा माइग्रेट होके अगर अपने पोजीशन पे आ जाता है। अगर फिफ्थ मंथ पे सोनोग्राफी करें और, और जो प्लाजेंटा है वो ऊपर माइग्रेट नहीं होती है, नीचे की साइड ही रहती है, तो ब्लीडिंग का खतरा हो जाता है। तब हम पेशेंट को एडवाइस करते हैं कि वो हैवी वर्क ना करे, ट्रैवलिंग अलोन ना करे, डाइट प्रॉपर ले और पैनिक ना हो, हीमोग्लोबिन उनका मेंटेन रखने की कोशिश करते हैं, आयरन रिच फूड देते हैं ब्लीडिंग होने से, क्योंकि दोनों को नुकसान होता है, बेबी को भी होता है, मदर को भी होता है, इसलिए प्रॉपर इनको प्रॉपर फैसिलिटी या स्पेशल केयर की ज़रूरत पड़ती है। जैसे अगर डायग्नोज हो जाता है कि हाँ इनको Placenta praveia है, तो हम क्या करेंगे, पेशेंट को इमिडिएटली शिफ्ट करेंगे बेड पे, ठीक है, और एसेस करेंगे ब्लड लॉस कि कितना ब्लड लॉस हुआ है, क्योंकि ब्लड लॉस तो हो ही रहा है, कितना ब्लड लॉस हुआ है उसे एसेस करेंगे। कैसे एसेस करेंगे? जो पैड है या जो क्लॉथिंग है जो लीक हो रहा है ब्लड से, तो उसको हम एसेस करेंगे कि कितना ब्लड लॉस हो रहा है। उसके नोट करेंगे वाइटल साइंस को, एनीमिया मतलब कि कितनी खून की कमी है उसको नोट करेंगे, ठीक है। अगला है, हम क्विक एब्डोमिनल एग्जामिनेशन करेंगे। किस चीज़ को देखने के लिए? हाइट ऑफ द यूट्रस को देखेंगे, हम यूट्रस की हार्डनेस को चेक करेंगे, हम फीटल हार्ट रेट को साउंड करेंगे कि हाँ क्या साउंड प्रॉपर स्टेटस है कि नहीं है फीटल का, ठीक है। और वेजिनल एग्जामिनेशन बिल्कुल भी नहीं करेंगे, ओनली इंस्पेक्शन करेंगे कि कहाँ से ब्लीडिंग आई है। अगर हमें पता चलता है कि ब्लीडिंग आ रही है तो हम उसको स्टेराइल पैड दिए देंगे, ठीक है। अरेंजमेंट करेंगे हम, ठीक है, कि अरेंजमेंट करेंगे कि जो पेशेंट है उसकी हेल्थ अगर देखेंगे स्टेटस सही नहीं है तो उसको अच्छे से हॉस्पिटल में हम शिफ्ट करने की अरेंजमेंट करेंगे। आईवी डेक्सट्रोज लाइन हम उसको स्टार्ट करेंगे और पेशेंट के आसपास दो तीन पर्सन को हम रखेंगे जो डोनेशन जो डोनेशन जब ब्लड डोनेशन जब किया जाएगा तो उनका खून इस्तेमाल किया जाए, ट्रांसफ़र किया जाए। अब ट्रीट एडमिशन जब करवाएँगे पेशेंट का तो सबसे पहले क्या ट्रीटमेंट करना है, सबसे पहले किस चीज़ पर फोकस करना है उस बारे में हम जानते हैं कि सबसे पहले हमें क्या करना है, अमाउंट ऑफ ब्लड लॉस को एसेस करना है कि कितना ब्लड लॉस हुआ है। ब्लड सैंपल भेजने हैं ताकि ब्लड ग्रुप देखा जा सके, ग्रुप मैचिंग किया जा सकते और एच बी का लेवल चेक किया जा सके, ठीक है। फिर है large bore to cannula, large bore IV cannula is sited and infusion of NS is started करेंगे, ठीक है। ब्लड हम अरेंज करेंगे ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए। एब्डोमिनल पैल पैल्पिटेशन करेंगे किस लिए, यूट्रन की टेंडरनेस मतलब हार्डनेस चेक करेंगे, फीटल हार्ट साउंड चेक करेंगे, इंस्पेक्शन करेंगे वल्वा का और कंफर्म करेंगे कि यूएसजी से, सोनोग्राफी से कि Placenta praevia है कि नहीं। जब तक रिटर्न में नहीं होगा, को सोनोग्राफी नहीं होगा, तब तक हम ये सब स्टेप्स नहीं करेंगे, मतलब इन स्टेपों के बाद ही मैनेजमेंट करेंगे। यूएसजी का कंफर्मेशन चाहिए ही चाहिए। अब मैनेजमेंट कैसे करेंगे? मैनेजमेंट दो तरीके के होते हैं, एक एक्सपेक्टेड मैनेजमेंट और एक एक्टिव मैनेजमेंट। एक्सपेक्टेड जो हम एक्सपेक्ट करते हैं और एक्टिव मैनेजमेंट जो हम करवाया जाता है। तो एक्सपेक्टेड मैनेजमेंट कब कैसे होता है? जब जब नो ब्लीडिंग, एक्टिव ब्लीडिंग नहीं होगी, मतलब एक्टिव ब्लीडिंग नहीं होगी, प्रॉपर ब्लीडिंग नहीं हो रही होगी, ठीक है। प्रेगनेंसी जो होगी वो less than thirty seven week होगी और पेशेंट होगा स्टेबल हीमोग्लोबिन, उसका जो एच बी लेवल होगा ओके होगा, टेन से ऊपर होगा, ठीक है। और फीटल हार्ट हार्ट साउंड जो सुनाई दे रहा होगा अच्छा होगा, ठीक है। और एक्टिव मैनेजमेंट क्या होगा, ब्लीडिंग कंटिन्यू हो रही होगी, ठीक है। और प्रेगनेंसी है जो थर्टी सेवन वीक से ज़्यादा होगी, पेशेंट लेबर में होगा और फीटल हार्ट साउंड इसकी नहीं सुनाई देगी हमें। जो एक्सपेक्टेड मैनेजमेंट है उसको हम पहले थर्टी सेवन वीक तक कंटिन्यू रखने की कोशिश करते हैं, फिर सोनोग्राफी जो एविडेंस करते हैं, ठीक है, सोनोग्राफी की जाती है जो ये डिजीज़ है उसको कंफर्म करने के लिए।
उसके बाद क्या होता है, उसके बाद दो, जब हम यूएसजी एविडेंस करेंगे तो दो केसेस हमारे सामने आते हैं। सबसे पहले क्या होगा, जो Placenta, Placenta की जो एज होगी वो क्लियरली टू और थ्री सेंटीमीटर अवे होगी इंटरनल ओस से, ठीक है। और फिर उस, जब अगर ऐसा केस होता है तो उसमें क्या होता है, इंटरनल एग्जामिनेशन करते हैं ऑपरेशन थिएटर में, फिर आर्टिफिशियल रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन किया जाता है और ऑक्सीटोसिन दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या, क्या किया जाता है, उसके बाद वेट किया जाता है कि हाँ प्रोग्रेस, लेबर का प्रोग्रेस हो रहा है कि नहीं हो रहा। नेचुरली हम छोड़ देते हैं, देखते हैं, सिर्फ एसेस करते हैं, ठीक है। और अगर सब कुछ प्रॉपर है तो हम उसका वेजिनल, विजाइनल डिलीवरी करवा देंगे, ठीक है। अगर देखते हैं लेबर नहीं हो रहा स्टार्ट और ब्लीडिंग कंट्रोल है तो हम सिजेरियन सेक्शन करवाएंगे, ठीक है। और दूसरा केस क्या हो दिखाई देता है, जब placenta edge within two centimetre internal os और Placenta जो टाइप वन हमने डिग्री पढ़ी थी उससे ज़्यादा होगा और विद इन टू सेंटीमीटर होगा एज के, ठीक है। फर्स्ट केस में क्या है, टू थ्री सेंटीमीटर अवे है, इसमें क्या है विद इन है टू सेंटीमीटर, ठीक है। ऐसा केस होगा तो क्या होगा, इंटरनल एग्जामिनेशन की कोई ज़रूरत नहीं है, सीधा हम सिजेरियन करवाएंगे, ठीक है। जितनी जल्दी होगा उतनी जल्दी सिजेरियन करवाएंगे। तो कैसा लगा आपको आज मैंने मैनेजमेंट कंप्लीट हो गया हमारा Placenta praveia का टॉपिक, हमने ओवरऑल उसको सारा कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिया है। अगर आपको फिर भी कुछ समझ ना आया हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं और कैसा आपको लगा आप बता सकते हैं, कोई सजेशन हो तो आप दे सकते हैं। और thank you for watching. Subscribe करना ना भूलें ताकि नए चैनल नए टॉपिक जैसे ही आए वो आपके नोटिफिकेशन आ जाए। बेल आइकन ज़रूर दबाएं, लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जो भी आपको डाउट्स हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपको उसी टाइम जवाब दूंगी। Thank you.